Hello friends, I am Harish Dembla from Accurate Fortune Astrology. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल हम सिंह लगन पे काम कर रहे हैं और आपको ये बता रहे हैं कि सूर्य देव सिंह लगन के अलग-अलग भावों में बैठकर हमें किस-किस तरह के फल देंगे। और इसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम बात करेंगे सूर्य देव की छठे घर की प्लेसमेंट के बारे में। आइए जान लेते हैं कि सिंह लगन में अगर सूर्यदेव छठे घर में आ जाएं तो हमें क्या फल देंगे। देखिए दोस्तों, छठा घर एक दुष्टाना हाउस है, मैलेफिक हाउस है, और यहाँ का जो प्रभाव है वो है आ, हमारे जो है बीमारियां, हमारे ऑब्स्टेकल्स, हमारे ऋण, लिटिगेशन यानी कि कोर्ट केसेस, हमारे एनिमीज और डेली लाइफ के ऑब्स्टेकल्स, हमारे स्मॉल पेट्स या हमारे मामा यानी कि ननिहाल वगैरह का भी ये घर है। अब यहां पर सूर्यदेव आ गए। सूर्यदेव नेचुरली छठे घर में आके खुद ही बैठ गए, यानी कि लगन का स्वामी खुद ही बैठ गया। और छठे नंबर में दस नंबर राशि है। दस नंबर राशि रिप्रेजेंट करती है पावरफुल मशीनरी को, पावरफुल लोगों को, हमारे सोशल स्टेटस को, हमारे कैरियर को, हमारे प्रोफेशन को, हमारे पिता की वेल्थ को, पिता की फैमिली को। और अगर हम शरीर के अंग देखें तो हमारे नीज को ये रिप्रेजेंट करती है ये राशि। और ये शनि देव की साधारण राशि है, <clears throat> लेकिन ये राशि बहुत ही कठिन राशि है, पावरफुल राशि है। अब देखिए, सूर्य वैसे तो छठा घर नौकरी का भी घर है, सर्विस का घर है। सूर्य देव यहां आके आपको सर्विस में भी ले जा सकते हैं। उसमें शनि जो डिस्पोजिटर है उसकी पोजीशन अच्छी होनी चाहिए, यानी कि शनि अगर दसवें घर में ही बैठा हुआ है, दो नंबर राशि में, या ग्यारहवें घर में है, या तीसरे घर में है एग्जॉल्टेड साइन में, तो ये बहुत अच्छी पोजीशन है। शनि किसी ऐसी जगह नहीं बैठना चाहिए जिसमें उसकी दृष्टि सूर्य पे आ जाए, तो ये घर और ज्यादा पीड़ित हो जाएगा। इस इंसान को बहुत बड़ा स्ट्रगल करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी अगर सूर्य की दृष्टि में सूर्यदेव बैठ गए तो। अब सूर्य की तीन दृष्टियां होती हैं।
तीसरी, सातवीं और दसवीं दृष्टि। तो इन दृष्टियों में सूर्यदेव को आना नहीं चाहिए। और दूसरा, सूर्यदेव जिस नक्षत्र में बैठे हुए हैं उस नक्षत्र के लॉर्ड की प्लेसमेंट भी देखना बहुत जरूरी है, वो भी अच्छी होनी चाहिए। देखिए, यहाँ पर सूर्य का बचाव इसलिए है, वरना ये राशि शनिदेव की एनिमी राशि है सूर्यदेव के लिए। हाँ, अगर ये राशि दसवें घर में होती, दसवें घर में सूर्यदेव होते, फिर तो कोई दिक्कत नहीं। दसवां घर कैरियर का घर है, वहाँ पर मेहनत करके इंसान कुछ ना कुछ अचीव बड़ा कर लेता है। लेकिन ये छठा घर है, यहाँ पर फेलियर्स बहुत मिलते हैं, यहाँ पर दुर्घटनाएँ बहुत मिलती हैं, यहाँ पर परेशानियाँ बहुत मिलती हैं। यहाँ तभी जाके आदमी को सक्सेस, और सक्सेस कौन डिटरमिन करेगा? शनिदेव, क्योंकि शनि का घर है। शनि यहाँ का सूर्य, अब ये कंपटीशन का घर भी है, यहाँ पर सूर्य देव किस तरह से प्रभाव देंगे वो शनि ही उसको डिसाइड करेगा। सूर्यदेव तो फंसे हुए हैं यहाँ पर। अगर शनि बहुत बली हैं तो यहाँ अच्छे रिजल्ट्स ले लेंगे सूर्यदेव से, और शनिदेव अगर खुद पीड़ित हैं तो यहाँ पर प्रॉब्लम्स रहेंगी। अब सबसे पहले देखा जाए तो इस घर को हम जानते हैं, ये हमारी हेल्थ रिलेटेड इश्यूज यहाँ पर सूर्यदेव आपको दे सकते हैं, यानी कि हेल्थ में काफी परेशानियाँ दे सकते हैं। और हेल्थ में भी आपको जो परेशानियाँ मिलेंगी वो पैतृक मिलेंगी, यानी कि पिता की साइड से जो परेशानियाँ होंगी वो वाली यहाँ मिलेंगी आपको। यानी कि अगर आपके पिता को हाई बीपी है, शुगर है या कोई और प्रॉब्लम है, तो ज्यादातर वैसी प्रॉब्लम्स देखने को मिलेंगी, जेनेटिक प्रॉब्लम्स देखने को मिलेंगी। दूसरी चीज ये है कि सूर्य जिन चीजों का कारक है उस चीज में प्रॉब्लम्स मिलेंगी। सूर्य हमारी जो है हड्डियों का कारक है, हड्डियों में दिक्कत मिलेगी। पेट में थोड़ी सी दिक्कत रह सकती है, बिलो एब्डोमिनल एरियाज में, छठा घर है ही इस इन्हीं चीजों का, पेट के नीचे के हिस्से का है, तो वहाँ पर आपको परेशानियाँ मिल सकती हैं। आपके घुटनों में दर्द रह सकता है यहाँ पर, क्योंकि दस नंबर राशि घुटनों की भी है। और इम्यूनिटी, आपके बॉडी में वाइट सेल्स की कमी रह सकती है, तो इम्यूनिटी इस वजह से आपकी कमजोर रह सकती है यहाँ सूर्य के बैठने से। तो ये सारी चीजें यहाँ देखने को मिलेंगी।
और यहाँ बैठा हुआ सूर्य बारहवें घर को देखता है तो बारहवें घर में हॉस्पिटलाइजेशन का सीन बनता है, तो कहीं ना कहीं वहाँ भी परेशानियाँ रहेंगी, खर्चे ज़्यादा रहेंगे, यानी कि यात्राएँ भी रह सकती हैं, खर्चे ज़्यादा रहेंगे, हॉस्पिटलाइजेशन के एक्सपेंसेस ज़्यादा रहेंगे। ये वाली सारी चीज़ें यहाँ बैठा हुआ सूर्य आपको देगा। और दूसरा इस भाव से देखते हैं हम अपोजिशन। तो अपोजिशन आपके दुश्मन बहुत होंगे, यानी कि आप अपने अपोजिशन से आप परेशान रहोगे। They will create some और the other problems in your professional life. आपके कैरियर में टांग खींचने वाले बहुत होंगे, बैक बाइटिंग वाले बहुत होंगे और आपको परेशान करने वाले, आपको एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज देने वाले होंगे और बॉसेस से यहाँ पर बनना आपका मुश्किल है। तो यहाँ आपको ध्यान रखना चाहिए, अगर आप सर्विस में हैं तो बॉसेस से ज़्यादा अपोजिशन ना रखें और उनके जो है चीज़ों को आप थोड़ा सा सीरियसली लेके एग्जीक्यूशन में डालें, तभी यहाँ पर काम चलेगा। अगर आपने बॉसेस से अपोजिशन ले ली तो यहाँ परेशानियाँ रहेंगी। तीसरा यहाँ से देखते हैं हम लिटिगेशन कोर्ट केसेस। देखिए, अगर सूर्य कहीं खराब, शनिदेव कहीं खराब बैठ गए तो यहाँ लिटिगेशन भी एक्टिवेट हो जाते हैं और लिटिगेशन होते हैं सातवें घर के, यानी कि क्योंकि ये सातवें से बारहवां घर है तो सातवें घर से रिलेटेड लिटिगेशन चल सकते हैं, आपके गवर्नमेंट से रिलेटेड लिटिगेशन चल सकते हैं, आपके एम्प्लॉइज से रिलेटेड, आपके बॉस से रिलेटेड कुछ ना कुछ डिपार्टमेंटल इंक्वायरीज चल सकती हैं। तो ये उस हिसाब से भी यहाँ डिस्प्यूट्स वगैरह रहेंगे। और अगली चीज़ यहाँ से हम देखते हैं आ, हमारे जो है आ, आ, क्या कहना चाहिए, यहाँ पर डेट्स वगैरह, लोन्स वगैरह, फाइनेंसेस। देखिए, अगर आप बिजनेस वगैरह करते हैं तो यहाँ लोन्स का ज़्यादा रहेगा, लोन्स वगैरह लेने पड़ेंगे। कोई भी आप काम करते हैं, आप अगर जॉब में हैं तो फिर वहाँ तो फिर भी बचाव रहने की स्थिति रहेगी, फिर भी यहाँ पर इंसान को लोन्स वगैरह नहीं लेने चाहिए। अगर लोन्स यहाँ पर इंसान फंस जाता है लोन्स में तो लंबे लोन्स चलते हैं, क्योंकि शनि इस घर के मालिक हैं और शनि किसी भी चीज़ को बहुत लंबा चलाते हैं, तो यहाँ आदमी डेट्स का शिकार भी हो सकता है। अब आते हैं नौकरी, ये नौकरी का घर है। नौकरी आप सरकारी ले सकते हैं यहाँ पर, अगर आप शनिदेव की कंडीशन देख लें और नक्षत्र का लॉर्ड अच्छा बड़ा हो तो आप सरकारी नौकरी के लिए, कंपटीशन के लिए तैयारी करें। दो तीन बार फेलियर्स मिलने के बाद आप सरकारी नौकरी यहाँ पर ले सकते हैं।
क्योंकि ये है ही सरकार की राशि, पावरफुल मशीनरी की राशि है, तो यहाँ वो आप काम कर सकते हैं। दूसरा, सरकारी नौकरी यहाँ पर इजी नहीं रहेगी, ये ध्यान रखना, मेहनत बहुत करनी पड़ेगी और भाग दौड़ बहुत रहेगी, डेली लाइफ में कुछ ना कुछ ऑब्स्टेकल्स रहेंगे रहेंगे। अब यहाँ पर आगे देखते हैं, ये हमारे मामा का घर है और अब यूँ तो मामा के घर में बैठे ही हैं सूर्यदेव, ये नेटिव मामा के घर ही आके बैठ गए, लेकिन मामा के घर में प्रॉब्लम्स रहेंगी, मतलब वहाँ भी ट्यूनिंग में दिक्कत रहेगी, क्योंकि वहाँ शनि की राशि है, शनि आसानी से रिलेशनशिप को बनने नहीं देगा। आगे देखते हैं डेली लाइफ। हमारी daily life full of obstacles रहेगी, फुल ऑफ डिफिकल्टीज रहेगी, कुछ ना कुछ लाइफ में चलता ही रहेगा, लेकिन you have to live with it, क्योंकि अब तो सूर्यदेव खुद ही आके बैठ गए हैं छठे घर में। तो ये सारी चीजें आपको एक्सपीरियंस करनी पड़ेंगी, लेकिन उसमें घबराना नहीं है। यहाँ पर शनिदेव अगर अच्छे बैठ गए तो ये बहुत पावरफुल पोजीशन भी दे देते हैं कभी-कभी। और नक्षत्र का लॉर्ड, नक्षत्र भी यहाँ सूर्यदेव के सभी मित्र नक्षत्र हैं, ये एक सिल्वर लाइनिंग है। शनि से तो बिटर एनिमिटी है, मतलब शनि की सूर्य से, लेकिन यहाँ पर नक्षत्र मिलते हैं उत्तराषाढ़ा, जो सूर्यदेव का अपना नक्षत्र है, उसके, उसके यहाँ तीन चरण मिलते हैं। अगर उत्तराषाढ़ा में सूर्यदेव है तो सूर्य में डिग्निटी अच्छी आ जाएगी। मतलब आप ये समझ लो कोई शनि का एरिया है, उसमें एक, एक जो कॉर्नर है वो सूर्यदेव का है अपना ही, वहाँ पर बैठ जाए तो बहुत ही बढ़िया है। आप सरकारी नौकरी के लिए ट्राई करिए, आपको जरूर मिलेगी अगर सूर्यदेव उत्तराषाढ़ा में है, शनिदेव की प्लेसमेंट कहीं अच्छी है तो। शनिदेव चौथे घर में नहीं होने चाहिए, चौथे घर में वो सूर्य को दे, बारहवें में भी नहीं होने चाहिए। दसवें घर में यहाँ शनिदेव की पोजीशन काफी अच्छी रहेगी, दो नंबर राशि में। और अगर ग्यारहवें घर में सूर्य शनिदेव हैं तो अर्द्रा में नहीं होने चाहिए, अर्द्रा नक्षत्र में, पूर्वाषाढ़ा में हो, उत्तराषाढ़ा में हो, ठीक है। और दूसरा नक्षत्र यहाँ मिलता है दोस्तों श्रवण नक्षत्र, जो बहुत ही अच्छा। श्रवण नक्षत्र में अगर सूर्यदेव बैठ गए तो चंद्र की प्लेसमेंट आपको देखनी होगी। मून की प्लेसमेंट अगर अच्छी कहीं बैठ गई तो ये भी आपको स्टेट गवर्नमेंट सर्विस में ले जा सकता है। देखिए, चंद्र आपको स्टेट गवर्नमेंट सर्विस में ज्यादा सपोर्ट करता है और सूर्य सेंट्रल गवर्नमेंट में। तो चंद्र के इन्फ्लुएंस में अगर सूर्यदेव आ गए तो आप स्टेट गवर्नमेंट के कॉम्पिटिशन्स दीजिए, that will be better for you. और अगर चंद्रदेव की पोजीशन अच्छी नहीं है चार्ट में, फिर थोड़ा सा स्ट्रगल रहेगा लाइफ में।
और तीसरा नक्षत्र यहाँ मिलता है धनिष्ठा, जिसके दो ही चरण हैं। मंगल देव का नक्षत्र है। सूर्य देव अगर मंगल देव के नक्षत्र में बैठ जाए तो भी अति बली हो जाते हैं। मंगल सेनापति है, हिम्मत दे देता है सूर्य। तो यहाँ मंगल के नक्षत्र में भी सूर्य देव आपको सरकारी नौकरी में, सरकारी पोस्ट पोजीशन में ले जा सकते हैं। अगर मंगल की पोजीशन बहुत अच्छी हो गई चार्ट में तो ये बड़ी पावरफुल पोजीशन हो जाएगी। अगर मंगल यहीं बैठ जाए एग्जॉल्ट होके तो भी आपको किसी अच्छे पद पे ले जा सकता है, क्योंकि दस नंबर में एग्जॉल्ट कर जाता है मंगल, सूर्य के साथ आ जाए, या मंगल किसी ऑस्पिशियस हाउस में आ जाए तो भी ये अच्छा ही माना जाएगा। मंगल अपनी राशि में आ जाए, नवम भाव में आ जाए, या आठ नंबर साइन में आ जाए, यानी कि आठ नंबर साइन मिलेगा चौथे घर में। चौथे घर में भी मंगल देखो प्रोफेशनल लाइफ के लिए तो अच्छा ही है, लेकिन चौथे घर में थोड़ा सा थोड़ा सा डोमेस्टिक एनवायरनमेंट में न्यूसेंस हो जाती है। तो अगर राइट साइड में आ जाए चार्ट के, यानी कि आपका नवम भाव में आ जाए या दशम में आ जाए तो ज़्यादा अच्छा है। और अगर मंगल की प्लेसमेंट कहीं खराब हो जाती है तो भी यहाँ पर स्ट्रगल देखने को मिलता है। तो ये तो हो गई बातें नक्षत्र की। सूर्यदेव की दृष्टि बारहवें घर की ज़्यादा अच्छी नहीं मानी जाती और कुछ ना कुछ एक्सपेंसेस को बढ़ाने वाली होती है, टेंशन देने वाली होती है और कभी कभी ट्रैवल्स ये करवा देती है। हालाँकि शनि की राशि में सूर्य बहुत ज़्यादा मतलब ट्रैवल वगैरह नहीं देते, लेकिन अगर कोई ऐसा योग हो जिसमें बारह घर, बारहवां घर भी एक्टिवेटेड हो तो आपकी ट्रैवल्स रह सकती हैं, क्योंकि सूर्य की दृष्टि बारहवें घर पे है। और दोस्तों यहाँ पर अगर आपको अपने प्रोफेशन चूज करने हों तो यहाँ पर अगर सूर्य चंद्र के नक्षत्र में आ जाए श्रवण में, तो आप मेडिकल साइंस भी ले सकते हो, डॉक्टर बन सकते हो या फार्मा में जा सकते हो। अगर सूर्य धनिष्ठा नक्षत्र में आ जाए तो आप पुलिस में जा सकते हो, आर्मी में जा सकते हो। उसमें शर्त बस ये है कि चंद्र या मंगल अच्छे होने चाहिए। स्पोर्ट्स में जा सकते हो। और अगर सूर्य देव यहाँ पर अपने ही नक्षत्र में बैठे हों उत्तराषाढ़ा में, तो भी आप सरकारी नौकरी में जा सकते हो।
और यहाँ पर और भी प्रोफेशंस मिलते हैं, जैसे यहाँ पर लॉ का प्रोफेशन भी मिलती है, मिलता है। अगर गुरु और शनि अच्छे हैं आपके चार्ट में तो लॉ के प्रोफेशन में भी आ सकते हो, यानी कि एडवोकेट बन सकते हो, जज वगैरह भी बन सकते हो, और डॉक्टर तो बन ही सकते हो यहाँ पर, क्योंकि ये घर इस तरीके का है। तो यहाँ पर कुछ हमने आपको जो प्रोफेशंस बताए हैं, अगर आप के चार्ट में या आपके बच्चों के चार्ट में ये पोजीशन है तो आप इन्हीं प्रोफेशंस को ही माइंड में रख के बच्चों की एजुकेशन को आगे दे सकते हैं। वरना अगर जनरल हम एजुकेशन देते हैं बच्चों को तो एडमिनिस्ट्रेशन में यहाँ पर आराम से बच्चा आ जाता है, किसी भी एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट पे आ जाता है, चाहे वो प्राइवेट कंपनी में हो, मल्टीनेशनल में हो या गवर्नमेंट में हो, तो एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब्स के लिए ये अच्छी प्लेसमेंट है। तो दोस्तों this is all for the day. उम्मीद करता हूँ ये प्लेसमेंट आपको अच्छे से समझ में आ गई है। If you are liking our videos, please try to subscribe our channel on priority, or else we'll see you tomorrow with another placement of Sun in Leo Ascendant. Take care of yourself and your family. Try to subscribe our channel. We'll see you soon. Goodbye. Have a nice time.